नमस्कार आप देख रहे हैं दिललन टॉप बॉलिवड आक्टर जगदीब हमारे बीच नहीं रहे आठ जुलाई की राद जगदीब का निधन हो गया वो 81 साल के थे जगदीब को भारतिय सीने दर्शक खासिय कलाकार के तौर पर ज्यादा पहचानते हैं साल 1974 में रमेश सिप्पी निर्देशित शोले में जगदीब ने बेहद मशूर किरदार निभाया था सूर्मा भूपाली का इस फिल्म के बाद जगदीब को आम तोर पर सूर्मा भूपाली के नाम से ही देश्विदेश में जाना गया जगदीब असल में पर्दे के लिए इस्तमाल किया गया नाम था उनका असली नाम सेयद इश्ट्याक एहमद जाफरी था बॉलिवोड अक्टर जावे जाफरी इनके बेटे हैं साल 1949 में जगदीब ने 400 से जादा फिल्मों में काम किया लेकिन इनकी पहचान बनी 1975 में आई मशूर फिल्म शोले में सूर्मा भूपाली का किरदार निभाने से अब बताते हैं आपको बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट चुरू किया था उन्होंने अपना काम जगदीब ने फिल्म इंडस्ट्री में अपने करेर की शुरूवात 1951 में आई फिल्म अफसाना से की थी इस फिल्म में जगदीब ने बतौर बाल कलाकार काम किया इसके बाद भी उन्होंने कई फिल्मों में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया जिन में गुरुदत की आरपार बिमल रॉय की दो भीगा जमीन जैसी बहतरी इन फिल्में शामिल है अब आपको बताते हैं कि फिल्म इंडस्ट्री को जब पता चला तो उन्होंने शोग जताया जगदीब की मौत पर फिल्म इंडस्ट्री के दिगज लोगों ने ट्वीट करके शोग जताया है अजे देवगन ने ट्वीट किया जगदीब साहब के निधन की दुखत ख़बर सुनी उन्हें स्क्रीन पर देखकर हमेशा मज़ा आया उन्होंने दर्शकों के चहरे पर हमेशा मुस्कुराहट बिखेरी जावेद और उनकी परिवार के सभी सतर्स्यों के प्रती मेरी गहरी समवेदना फिल्मेकर मधूर भंधारकर ने भी ट्वीट किया दिगज आक्टर जगदीब सर के निधन का समचार सुनकर दुखी हूँ उन्होंने साथ दशक तक हमारा मनुरंजन किया जावेद, नावेद और पूरी जाफरी परिवार के प्रशन्सकों के प्रती मेरी गहरी समवेदना तुषारदा ने लिखा कि rest in peace जगदीब सर मैंने स्कूल के functions में stage पर आपके कई फिल्मी scenes को perform किया है आप हमेशा याद किया जाएंगे नावेद और जावेद समेथ पूरे परिवार के प्रती मेरी समवेदनाए फिल्म निर्देशक और निर्माता कुशन नंदी ने लिखा कि हमने सूर्मा भुपाली को खो दिया है वो ठाको रुगबर, सांभा, कालिया, इमाम साहब, मौसी और रामलाल की दुनिया में शामिल हो गए है अक्टर तुशार ने जगदीब के निधन भर शोग जताते हुए लिखा, रेस्ट इन पीस जगदीब सर, हम जैसे लाखों आपके लाजवाब आक्टिंग को स्क्रीन पर देखकर बड़े हुए हैं, विरासत के लिए शुक्रिया और हसी के लिए भी शुक्रिया फिल्म अंदाज अपना-पना में सलमान खान के पिता बांकेलाल भुपाली के रोल में जगदीब को दर्शकों ने खूब सराहा था, जगदीब का फिल्मी सफर कई दशकों तक चला, 1988 में जगदीब ने सूर्मा भुपाली नाम की एक हिंदी फिल्म का भी निर्देशन किय था साल 2012 में आई फिल्म गली गली में चोर है में जगदीप ने पुलस वाले का किरदान निभाया था यह ख़वर यही तक देखने के लिए शुक्रिया और ख़वरें हम आपके लिए ला रहे हैं आप ललन टॉप के साथ रहें